हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है UPCISS prime YouTube channel पर। ADCA basic course की यह क्लास 3 वीडियो है। इसके पिछले वीडियो में हमने देखा था कि notepad के बारे में, notepad को अपने कंप्यूटर में कैसे ओपन करते हैं, notepad क्या होता है और notepad की कुछ बेसिक जानकारी। इस वीडियो में हम आगे से स्टार्ट करेंगे notepad के फाइल मेनू के बारे में कि फाइल मेनू का वर्क क्या होता है। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आप लोगों को बताना चाहता हूं, यदि आप लोगों ने पहले का वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख सकते हैं। आप लोग अगर उस वीडियो को देख लेंगे तो आप लोगों को अच्छे से पता चल जाएगा कि notepad क्या होता है और notepad को ओपन कैसे करते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और अपने notepad के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले notepad को ओपन करना है तो हम अपने कीबोर्ड से विंडो बटन के साथ are button type करेंगे और इसमें टाइप कर देंगे notepad. हम इंटर कर देंगे, notepad हमारे सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ से हम अपनी notepad की जो विंडो है इसको फुल स्क्रीन में ओपन कर लेंगे। जो हमारा notepad है, इस वीडियो में हम फाइल मेनू से स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि पिछले वीडियो में हमने कवर किया था notepad के टाइटल बार के बारे में, टाइटल बार क्या होता है, कंट्रोल बटन क्या होते हैं और टेक्स्ट एरिया, इस तरीके की जो भी बेसिक जानकारी थी उसको हमने कवर कर लिया था। फाइल मेनू में सबसे पहले हमारे सामने न्यू का ऑप्शन दिया हुआ है। मान लिया यहाँ पर हम थोड़ा कुछ मैटर टाइप कर लेते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे कुछ लिख लिया, एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर ये मैटर लिखा। अब हम फाइल मेनू में जाएंगे। फाइल मेनू में जाने के बाद न्यू का ऑप्शन दिया हुआ है। न्यू से हम कोई भी नया पेज ओपन कर सकते हैं। जैसे मान लिया अभी ये पेज लिखा हुआ है, हम चाहते हैं इसके स्थान पे एक नया पेज लाना, तो हम फाइल में जाएंगे, न्यू पे क्लिक कर देंगे। न्यू पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक मैसेज आ जाएगा, इसमें लिखा होगा do you want to save change. जैसे हमने यहाँ पे don't save पे क्लिक कर दिया तो हमारे सामने जो पहले का मैटर था वो हट गया, हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो गया। तो कंट्रोल एन से हम एक नया पेज ओपन कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमारा आता है न्यू विंडो का ऑप्शन। न्यू विंडो से यह होता है जो हमारे notepad की एक विंडो यहाँ पर ओपन है, हम न्यू विंडो से एक और विंडो ओपन कर सकते हैं। जैसे हम इसको अभी रिस्टोर डाउन करते हैं, आप लोगों को तभी अच्छे से समझ में आएगा कि न्यू विंडो क्या होती है। जैसे कि हमने इसको यहाँ से रिस्टोर कर लिया, छोटी स्क्रीन में इसको notepad को कर लिया। फिर हम फाइल में जाएंगे, न्यू विंडो पे क्लिक कर देंगे, हमारे सामने notepad की दो विंडो ओपन हो जाएंगी। हम चाहे इस विंडो पे वर्क करें या फिर इस विंडो पे वर्क करें, दोनों विंडो पे हम एक साथ वर्क कर सकते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि न्यू विंडो क्या होती है। न्यू विंडो से notepad की हम दूसरी विंडो ओपन कर सकते हैं और न्यू से हम एक नया पेज ला सकते हैं।
फिर ओपन का ऑप्शन दिया हुआ है। ओपन के ऑप्शन से जो भी notepad की पहले फाइल बनाई गई है उस फाइल को हम ओपन कर सकते हैं। जैसे फाइल में जाएंगे, ओपन पे क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने एक नया डायलॉग बॉक्स बन के आ जाएगा। यहाँ से जिस लोकेशन पे हमारी फाइल पड़ी हुई है उस लोकेशन को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे डेस्कटॉप पे हमारी फाइल पड़ी है तो हम यहाँ से डेस्कटॉप को सेलेक्ट किया। जैसे ही डेस्कटॉप को सेलेक्ट करेंगे तो हमारे सामने फाइल आ जाएंगी। जो भी जैसे UPCISS नाम की एक फाइल पड़ी हुई है, इसको हम सेलेक्ट करते हैं, यहाँ से ओपन कर देंगे तो जो भी उस फाइल पे हमारा मैटर लिखा होगा वो फाइल यहाँ से आ जाएगी। जैसे यहाँ पे लिखा है welcome to UPCISS prime. तो आप लोग समझ गए होंगे कि ओपन का काम क्या होता है। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और सिलेबस कंप्लीट होने के बाद आप लोगों को सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। उस सर्टिफिकेट को आप कहीं पर भी यूज कर सकते हैं क्योंकि वह सर्टिफिकेट गवर्नमेंट अप्रूवल सर्टिफिकेट है। फिर सेव का ऑप्शन आता है। चलिए हम जान लेते हैं कि सेव का ऑप्शन क्या होता है। उससे पहले हम इस विंडो को यहाँ से क्लोज करेंगे, तभी आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे हम इसको यहाँ से क्लोज कर दिया, notepad को ओपन करते हैं। notepad को हमने यहाँ से ओपन कर लिया। अब यहाँ से जो भी हम मैटर टाइप करेंगे फिर हम सेव करेंगे। अगर सेव नहीं करेंगे तो जो भी मैटर यहाँ पे हमने लिखा है यह मैटर हमारा डिलीट हो जाएगा। यहाँ से हम क्लोज कर देंगे तो जो भी मैटर होगा ये मैटर ऑटोमेटिक हट जाएगा अगर हम अपनी फाइल को सेव नहीं करेंगे। इसीलिए फाइल मेनू में सेव ऑप्शन दिया गया है। हम सेव पे क्लिक करेंगे। जिस भी लोकेशन पे हमको अपनी फाइल सेव करनी है उस लोकेशन को यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे फाइल नेम .txt जो दिया हुआ है ये notepad का एक्सटेंशन होता है। इसका मतलब ये होता है कि यह फाइल किस एप्लीकेशन पे बनाई गई है। जैसे कि इसमें हम अपने इस फाइल को किसी भी नाम से सेव करना चाहते हैं, जैसे हम यूपी डाल दिया, यूपी डाल देंगे। यहाँ से हम अपने फाइल को सेव कर लेंगे। जैसे ही सेव करेंगे तो आप लोग देख रहे होंगे कि जो हमारा टाइटल बार होता है, टाइटल बार में यूपी नाम फाइल सेव हो गई। यहाँ पे उस फाइल का नाम दिखाई दे रहा है। जो डिफ़ॉल्ट रूप से अनटाइटल्ड था उसके स्थान पे हमारी फाइल का नाम दिखाई दे रहा है। इसको यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं तो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर यूपी नाम की फाइल बनी हुई है। इसको हम यहाँ से जैसे ही ओपन करेंगे तो जो भी हम मैटर वहाँ पे लिखे थे वो मैटर हमारे सामने आ जाएगा। फिर फाइल में जाएंगे, यहाँ पर सेव एज का ऑप्शन दिया हुआ है। सेव एज से जो हमारी ये फाइल बनी हुई है, हम एक ही लोकेशन पर एक ही नाम की फाइल नहीं सेव कर सकते।
उसके लिए फाइल मेनू में सेव एज की सुविधा दी गई है। सेव एज पे क्लिक करेंगे तो हम डेस्कटॉप पे इस फाइल को सेव करना चाहते हैं। अब जैसे कि हम चाहते हैं अपने इस फाइल को दूसरे नाम से सेव करना है, तो जिस भी नाम से सेव करना है तो यहाँ जैसे कि LMP type कर देंगे, हम यहाँ से इसको सेव कर लेंगे। हमारी फाइल LMP नाम से सेव हो जाएगी। टाइटल बार में आप लोग देख रहे होंगे LMP नाम से हमारी फाइल सेव है, क्योंकि हम इससे डुप्लीकेट फाइल भी बना सकते हैं। जैसे देखें यहाँ पर हमने UP नाम की फाइल ओपन की, जो भी मैटर हमारा UP नाम की फाइल में लिखा है और यहाँ पे एक LMP नाम की फाइल है जो हमने सेव एज किया, दोनों फाइलों में एक ही डाटा लिखा हुआ है। यहाँ से हम अपने इस फाइलें जो हैं इनका साइज भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना चाहे उतना साइज हम बढ़ा सकते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि सेव एज से क्या होता है। सेव एज से हम एक ही फाइल को दो नामों से सेव कर सकते हैं, क्योंकि हम एक ही फाइल को एक ही लोकेशन पे एक ही नाम से नहीं सेव कर सकते। आप लोग समझ गए होंगे कि हम सेव एज का यूज कैसे करते हैं। फिर सेव एज के बाद हमारा ऑप्शन आता है पेज सेटअप का। पेज सेटअप से जो भी हम मैटर लिखेंगे अपने पेज की सेटिंग कर सकते हैं। जब हम अपने पेज को प्रिंट करेंगे तब हमारा जो पेज है वो अच्छे से दिखाई देगा। जैसे हम फाइल में गए, फाइल में जाने के बाद जब पेज सेटअप पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नया डायलॉग बॉक्स बन के आ जाएगा। यहाँ से जो भी पेपर है, पेपर का साइज हम लगा लेंगे, A4 लगा लेंगे, क्योंकि आजकल मार्केट में A4 size के पेपर ज़्यादा उपलब्ध हैं। यह हमारा पोर्ट्रेट पेज है जो अभी यहाँ पे पेज दिखाई दे रहा है, पोर्ट्रेट मोड में ओपन है। इसको हम लैंडस्केप मोड में रखना चाहते हैं तो जो हमारा पेज है लैंडस्केप मोड में हो जाएगा। लैंडस्केप में हमारा पेज बेड़ा दिखाई देता है और पोर्ट्रेट में हमारा पेज खड़ा दिखाई देता है। अगर हमें खड़ा पेज निकालना है तो पोर्ट्रेट पे रखेंगे, लैंडस्केप निकालना है तो हम अपने पेज को लैंडस्केप मोड में कर देंगे। मान लिया हमको पोर्ट्रेट में रखना है तो हम पोर्ट्रेट पे रखते हैं। यहाँ पे मार्जिन दी हुई है, पेज के चारों तरफ जो ब्लैंक जगह दिखाई दे रही है मार्जिन है। मार्जिन होती है जैसे कि जो भी हम मैटर लिखना चाहते हैं, हम चाहते हैं पेज के चारों तरफ हमें कितनी कितनी जगह छोड़नी है तो यहाँ से हम छोड़ सकते हैं। जैसे अभी जो पेज का लेफ्ट भाग होता है, इस साइड का जो दिखाई दे रहा है ये लेफ्ट भाग है, सबसे ऊपर टॉप भाग होता है, इस साइड जो भाग होता है ये राइट साइड का भाग होता है, और जो सबसे नीचे दिखाई दे रहा है ये हमारा बॉटम भाग होता है। जैसे कि लेफ्ट साइड से हम कितनी मार्जिन देना चाहते हैं यहाँ पे टाइप कर देंगे 1। जैसे हम लेफ्ट से 1 चाहते हैं, टैब बटन प्रेस करेंगे हम आगे आ जाएंगे। राइट से भी 1 देना चाहते हैं और बॉटम से भी 1 और मतलब टॉप से भी, टॉप और बॉटम से हम 1 देना चाहते हैं। तो पेज के चारों तरफ जो भी हमारी ब्लैंक एरिया होती है यानी कि मार्जिन होती है, अपने अकॉर्डिंग हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। जितने भी मार्जिन छोड़नी हो हम यहाँ से छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ से ओके कर देंगे तो हमारे पेज की जो सेटिंग है यहाँ से हम अपने पेज की सेटिंग यानी कि पेज का सेटअप कर लेते हैं।
फिर जो भी हमारा पेज होगा इसको हमें प्रिंट करने की भी ज़रूरत होती है, तो उसके लिए फाइल मेनू में जाएंगे, यहाँ पे प्रिंट की सुविधा उपलब्ध है। इसकी शॉर्टकट Ctrl P होती है। आप लोग Ctrl P press करेंगे फिर भी अपने पेज को प्रिंट कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने एक नया डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। जिस भी कंपनी का हमारे कंप्यूटर से प्रिंटर ऐड है, यहाँ से हम प्रिंटर सेलेक्ट कर लेंगे। फिर कितने पेज निकालने हैं, सभी पेज निकालने हैं तो ऑल पेज पे टिक रखेंगे, या सिलेक्शन किया हुआ पेज निकालना है तो हम सिलेक्शन पे टिक लगा देंगे। मान लिया हमारे सामने 20 पेज हैं, तो यहाँ पे जो पेज दिया हुआ है, क्योंकि हमारे कंप्यूटर में कोई प्रिंटर ऐड नहीं है, यहाँ पर हमारे ऑप्शन हाईलाइट नहीं हो रहे हैं। जैसे कि हमको हमारा जो काम है 20 पेज का है, हम चाहते हैं 5 पेज से लेकर 15 पेज निकालने हैं, तो यहाँ पे पेज पे टिक लगा देंगे। जब हमारे कंप्यूटर में प्रिंटर ऐड होगा तो ये हाईलाइट हो जाएगा। और इसमें हम 5 डैश लगा के 15 टाइप कर देंगे तो 5 पेज से लेके 15 पेज तक हमारे सभी पेज प्रिंट हो जाएंगे। जितनी कॉपी चाहते हैं उस पेज की, यहाँ से हम कॉपी टाइप कर देंगे। जैसे 3 कॉपी चाहिए तो 3 टाइप कर देंगे, या 4 कॉपी चाहिए तो यहाँ पे हम 4 कॉपी टाइप कर देंगे इस तरीके से। और यहाँ पे अप्लाई कर देंगे और प्रिंट कर देंगे तो हमारे सामने जो भी प्रिंटर होगा उसमें इस पेज की प्रिंट निकल जाएगी। मान लिया हमारे में कोई प्रिंटर नहीं है तो इसको हम यहाँ से कैंसिल करते हैं। फिर हमारा फाइल मेनू है। फाइल मेनू में जो हमारा एग्जिट ऑप्शन आता है सबसे लास्ट में दिया गया है। इससे क्या होता है, जो हमारी notepad की विंडो है इसको हम यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। जैसे फाइल में गए, एग्जिट पे क्लिक कर देंगे तो जो भी हमारा मैटर था वो यहाँ से क्लोज हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि notepad में फाइल मेनू क्या होता है। फिर हम अब आगे देखेंगे जो हमारा एडिट मेनू है, एडिट मेनू का वर्क कैसे होता है। एडिट मेनू में जब सबसे पहले हम जाएंगे, एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अंडू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अंडू के ऑप्शन से यह होता है, जैसे कोई यहाँ पे इतना मैटर लिखा हुआ है, बाई चांस गलती से डिलीट हो गया, हम इसको पुनः लाना चाहते हैं, एडिट मेनू में जाएंगे, अंडू पे क्लिक कर देंगे, जो भी हमारा मैटर था वो वापस यहाँ पे आ जाता है। फिर हम एडिट मेनू में जाएंगे, यहाँ पे कट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। मान लिया यहाँ पर जो एक लाइन दिखाई दे रही है, इसको हम यहाँ से मूव कराना चाहते हैं, यानी कि यहाँ से हटाना चाहते हैं और किसी दूसरे स्थान पे लाना चाहते हैं। तो जितना भी टेक्स्ट को हमें हटाना हो उतना यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। आप लोगों को सेलेक्ट करना तो पता ही है, यदि आप लोग हमारा पीछे का वीडियो अच्छे से देखे होंगे तो आप लोगों को सेलेक्ट करना पता चल जाएगा। हमने इतना मैटर सेलेक्ट किया, एडिट मेनू में आएंगे, यहाँ से हम कट कर लेंगे। जैसे ही हम यहाँ से कट करेंगे तो यहाँ से वो मैटर गायब हो जाएगा। हम चाहते हैं यहाँ पर पेस्ट करना, तो यहाँ पर कर्सर रखेंगे और एडिट मेनू में जाएंगे, यहाँ पर हमारे सामने पेस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो हमारा जो भी मैटर होगा वो यहाँ से पेस्ट हो जाएगा।
यानी कि जब हम किसी भी वर्ड, लेटर, पैराग्राफ को कट करेंगे तो जहाँ पर वो मैटर होगा, जहाँ से हम कट करेंगे वहाँ से वो हट जाएगा और जिस स्थान पे हम पेस्ट करना चाहें उस स्थान पे पेस्ट कर सकते हैं। आप लोग एक बात याद रखें, जो भी हम लास्ट टाइम कट करें या कॉपी करें, अगर हम पेस्ट करेंगे तो बार बार हमारा वही रिपीट होगा। तो आप लोग देख रहे होंगे कि हमारा जो भी मैटर है वो बार बार वही यहाँ से रिपीट हो रहा है। जैसे एडिट में गए, पेस्ट किया, फिर हमारा वही मैटर आ गया, फिर एडिट में गए, फिर पेस्ट किया, तो बार बार वही मैटर रिपीट हो रहा है जो हम लास्ट टाइम कट किए थे। फिर उसके बाद एडिट मेनू में हमारा कॉपी का ऑप्शन आता है। कॉपी और कट लगभग सेम ही है, बस थोड़ा सा अंतर होता है। जैसे कि यहाँ से लाइन लिखी हुई है, हम चाहते हैं इस लाइन को कॉपी करना है। तो यहाँ पे जैसे ऑनलाइन वीडियो लिखा हुआ है, हम चाहते हैं कोई भी वर्क कर रहे हैं, हमें ऑनलाइन वीडियो की यहाँ पर भी ज़रूरत है, तो हमें टाइप ना करना पड़े, उसके लिए इतने मैटर को हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे, एडिट मेनू में आएंगे, यहाँ से इसको हम कॉपी कर लेंगे। जैसे ही हम यहाँ से कॉपी करेंगे, जहाँ पे हमको पेस्ट करना है वहाँ पे कर्सर रखेंगे और एडिट में जाएंगे, यहाँ से हम पेस्ट कर देंगे। कॉपी का मतलब ये है जहाँ से हम कॉपी करेंगे वहाँ पर भी रहेगा और जहाँ पे हमको ले जाना है वहाँ पे पेस्ट कर देंगे, एडिट मेनू में आके पेस्ट कर देंगे तो वहाँ पर भी वो आ जाएगा। यानी कि कॉपी ऑप्शन उसकी डुप्लीकेट कर देता है और कट ऑप्शन जो होता है वो वहाँ से हटा देगा और कॉपी ऑप्शन उसकी डुप्लीकेट कर देगा। तो आप लोगों के अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अंडू, कट, कॉपी और पेस्ट का यूज क्या होता है। फिर उसके बाद हमारा आता है डिलीट का ऑप्शन। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है when you click, इसको हम डिलीट करना चाहते हैं तो इसको हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। हम कीबोर्ड से भी डिलीट बटन प्रेस कर सकते हैं तो डिलीट हो जाएगा, या एडिट मेनू में आएंगे, डिलीट का ऑप्शन जो है यह हाईलाइट हो रहा है, इस पर हम क्लिक कर देंगे तो जो भी मैटर होगा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अगर हम फिर लाना चाहते हैं, एडिट मेनू में जाएंगे, अंडू कर देंगे, हमारा मैटर आ जाएगा। एडिट में जाएंगे, डिलीट कर देंगे तो यहाँ से वो हट जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि डिलीट ऑप्शन का यूज कैसे करते हैं। फिर हमारे सामने एडिट में यहाँ पे एक नया ऑप्शन दिया हुआ है सर्च विथ बिंग का। इसका काम क्या होता है, जो यहाँ पर ऑनलाइन वीडियो लिखा हुआ है, हम चाहते हैं इसको Internet के माध्यम से सर्च करना, यानी कि इसके बारे में कोई हम जानकारी लाना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके लिए हमारे कंप्यूटर में Internet कनेक्ट होना चाहिए। हम एडिट मेनू में जाएंगे, यहाँ पे सर्च विथ बिंग जो ऑप्शन दिया हुआ है इस पर क्लिक कर देंगे। तो ये हमारे में Internet कनेक्ट नहीं है, इसीलिए यहाँ पर लिख के रहा है नो Internet कनेक्शन। यदि आप लोगों में Internet कनेक्ट होगा, जैसे ही हम उस पर क्लिक करेंगे तो उससे रिलेटेड जो भी जानकारी होगी वो यहाँ पर शो हो जाएगी, उसको यहाँ से वो सर्च कर लेगा एडिट में जाके सर्च विथ बिंग पे। तो आप लोग समझ गए होंगे कि इस ऑप्शन का यूज हम कैसे करते हैं। क्योंकि हमारे कंप्यूटर में विंडो 10 पड़ी हुई है, इसीलिए कुछ नए ऑप्शन भी आ रहे हैं। जैसे सर्च विथ बिंग का ऑप्शन आ रहा है, फाइंड प्रीवियस का ऑप्शन आ रहा है, फाइल में जाके न्यू विंडो का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये हमारे नए ऑप्शन हैं। अगर आप लोग विंडो 7 का यूज कर रहे होंगे तो आप लोगों में ये ऑप्शन नहीं होंगे। तो आप लोग समझ गए होंगे कि सर्च विथ बिंग का काम क्या होता है। फिर उसके बाद हमारे सामने यहाँ पे आ रहा है फाइंड का ऑप्शन। फाइंड से क्या होता है, जैसे कि किसी भी वर्ड को ढूंढना है तो हम फाइंड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे जो ऑनलाइन लिखा हुआ है, हम चाहते हैं ऑनलाइन को ढूंढना है, तो ऑनलाइन को हम ढूंढने के लिए एडिट में आएंगे, फाइंड में जाएंगे, यहाँ पे हम टाइप कर देंगे ऑनलाइन। जैसा ही ऑनलाइन टाइप किया, हम यहाँ पे फाइंड करते हुए एक एक करके आएंगे, जहाँ जहाँ ऑनलाइन लिखा होगा वहाँ वहाँ ये हाईलाइट हो जाएगा। यहाँ पे अप दिया हुआ है, अब हम अप पे टिक लगा देंगे तो ये नीचे से ऊपर की तरफ ढूंढेगा। जैसे यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट किया तो नीचे से एक एक करके ऊपर ढूंढेगा और डाउन लगा देंगे तो जहाँ पे कर्सर होगा उसके ऊपर से नीचे की तरफ ढूंढेगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि फाइंड का काम क्या होता है। फिर फाइंड के बाद हमारा फाइंड नेक्स्ट आएगा। फाइंड नेक्स्ट से जो भी हम टाइप किए होंगे, यानी कि पहले फाइंड किए होंगे, तो एक बार वो ऑटोमेटिक वो ढूंढने लगता है। जैसे कि हम एडिट में गए, फाइंड पे जाएंगे तो यहाँ से इसकी शॉर्टकट F3 होती है, हम F3 press करेंगे तो हम ढूंढ सकते हैं। जो शॉर्टकट दी हुई है इसका एक वीडियो हम स्पेशल बनाएंगे ताकि आप लोग अच्छे से समझ में आए। जैसे ही हमने यहाँ से फाइंड नेक्स्ट किया तो आगे जहाँ जहाँ ऑनलाइन लिखा है वो एक एक करके इस तरीके से ढूंढता हुआ चला जाएगा। जैसे एडिट में जाके फाइंड नेक्स्ट कर देंगे, जैसे एडिट में जाके फाइंड नेक्स्ट कर देंगे, एक एक करके आगे ढूंढेगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि फाइंड नेक्स्ट का काम क्या होता है। फाइंड प्रीवियस कर देंगे तो पीछे की तरफ एक एक करके बैक ढूंढेगा। इस तरीके से जहाँ जहाँ ऑनलाइन लिखा होगा वो पीछे ढूंढेगा, फाइंड नेक्स्ट से आगे और फाइंड प्रीवियस से पीछे की तरफ वो ढूंढता है। फिर उसके बाद हमारा रिप्लेस का ऑप्शन आता है। रिप्लेस का काम क्या होता है, किसी वर्ड के स्थान पे हम कुछ और लिखना बदलना चाहते हैं तो हम बदल सकते हैं। उसके लिए एडिट मेन्यू में आएंगे, रिप्लेस में जाएंगे, हमारे सामने जो भी नया डायलॉग बॉक्स है सबसे ऊपर लिखा हुआ है फाइंड what, यानी कि हम जो यहाँ पे ऑनलाइन लिखा है, हम चाहते हैं ऑनलाइन के जगह पे जहाँ जहाँ ऑनलाइन है वहाँ वहाँ UPCISS prime हो जाए। तो हम इसमें टाइप कर देंगे UPCISS prime.
जैसे ही हमने यहाँ पे टाइप किया UPCISS prime और यहाँ पे फाइंड करेंगे तो पहले ढूंढेगा जहाँ जहाँ पे लिखा होगा ऑनलाइन। देखो आप लोग देख रहे होंगे। रिप्लेस करेंगे तो एक एक करके वह उसके स्थान पर रिप्लेस कर देगा। या हम रिप्लेस ऑल करेंगे, जहाँ जहाँ हमारा ऑनलाइन था वहाँ वहाँ UPCISS prime हो जाएगा। देखो यहाँ पर हमारा ऑनलाइन लिखा हुआ था, यहाँ पे UPCISS prime हो गया। यहाँ पर हमारा ऑनलाइन लिखा था तो यहाँ पर UPCISS prime हो गया और यहाँ पर भी हमारा ऑनलाइन लिखा था तो ये UPCISS prime हो गया। तो आप लोग जान गए होंगे कि रिप्लेस का काम क्या होता है। फिर उसके बाद हमारा आएगा यहाँ पे एक नेक्स्ट ऑप्शन गो टू का। गो टू का काम क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए अभी हम यहाँ पर फर्स्ट लाइन पे हैं, हम डायरेक्ट इस लाइन पे आना चाहते हैं या जिस लाइन पे जाना चाहते हैं तो हम गो टू से जा सकते हैं। एडिट मेनू में आएंगे, यहाँ पर गो टू का ऑप्शन दिया हुआ है, गो टू के ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेंगे। जैसे हम चाहते हैं 4 नंबर लाइन पे जाना तो इसमें 4 टाइप कर देंगे और यहाँ से गो टू कर देंगे, हमारा कर्सर डायरेक्ट 4 लाइन पे आ जाएगा। हम अगर 1 लाइन पे जाना चाहते हैं, एडिट में जाएंगे, गो टू में जाएंगे, इसमें हम 1 टाइप कर देंगे और यहाँ से गो टू कर देंगे तो हमारा कर्सर फर्स्ट लाइन पर आ जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि गो टू का काम क्या होता है, रिप्लेस का काम क्या होता है। फिर हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा सेलेक्ट ऑल का। हम चाहते हैं जितना भी इस पे मैटर लिखा हुआ है इसको हम एक साथ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो एडिट मेनू में आएंगे। एडिट मेनू में आने के बाद सेलेक्ट ऑल कर देंगे। इसकी शॉर्टकट कंट्रोल ए होती है। हम एक साथ पूरा पेज सेलेक्ट कर सकते हैं। एक साथ सभी को डिलीट करना है तो हम डिलीट बटन प्रेस कर देंगे, डिलीट कर सकते हैं। कॉपी करना है तो कॉपी कर सकते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि सेलेक्ट ऑल का काम क्या होता है। सेलेक्ट ऑल से हम पूरे पेज पर जितना भी मैटर लिखा होगा हम सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर हमारा टाइम और डेट का ऑप्शन दिया हुआ है, इसकी शॉर्टकट F5 है। हम जैसे यहाँ पर चाहते हैं कि हमको टाइम और डेट इंसर्ट कराना है तो हम कर्सर रखेंगे, एडिट मेनू में आएंगे और टाइम और डेट पे क्लिक कर देंगे। जितना हम चाहें यहाँ से टाइम और डेट इंसर्ट करा सकते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि टाइम और डेट किस तरीके से हम इंसर्ट कराते हैं। हमें उम्मीद है कि आप लोग एडिट मेनू के जितने भी ऑप्शन हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट मेनू है फॉर्मेट मेनू का। फॉर्मेट मेनू में वर्ड रैप का दिया हुआ है, फॉन्ट का दिया हुआ है। चलिए इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि जो भी इस पे मैटर लिखा हुआ है इसको हम यहाँ से एक बार हटा देते हैं। हम आप लोगों को अच्छे से बताते हैं कि इसका यूज क्या होता है। जैसे कि हम फॉर्मेट मेनू में जब जाएंगे तो यहाँ पर देखो अभी टिक लगा हुआ है। हम चाहते हैं जैसे यहाँ पर जो भी लिख रहे हैं अभी लिखते जा रहा है। चलो हम थोड़ा बहुत लिख लेते हैं, फिर आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा कि कैसे इसका वर्क होता है। अभी आप लोग देख रहे होंगे जैसे ही जो भी हम मैटर लिख रहे हैं जो हमारे विंडो के लास्ट में जा रहा है तो ऑटोमेटिक नई लाइन ले लेता है।
क्योंकि हम इंटर भी नहीं कर रहे हैं और नई लाइन ले लेगा। अगर हम फॉर्मेट मेनू में आएंगे, हम एक ही लाइन में लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे जो वर्ड रैप का टिक लगा हुआ है इससे हम टिक हटा देंगे। टिक हटा देंगे तो एक ही जितना भी मैटर होगा वो एक ही लाइन में लिखता चला जाएगा। हम अगर नई लाइन से लिखना चाहते हैं तो उसके लिए जहाँ पे हमारा कर्सर है हम इंटर कर देंगे, ऑटोमेटिक नई लाइन ले लेगा। फिर इंटर कर देंगे वो ऑटोमेटिक नई लाइन ले लेगा। जैसे हम देखो अभी लिख रहे हैं, जब तक हम इंटर नहीं करेंगे वो एक ही लाइन में लिखता चला जाएगा, यानी कि विंडो के उस पार भी लिख जाएगा। हमें उस साइड का मैटर देखना होता है तो नीचे आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे हमारी एक स्क्रॉल बार आ रही है। यहाँ से हम उस साइड का मैटर जो भी जितना भी लिखा हुआ है हम देख सकते हैं। हम चाहते हैं जो भी मैटर हम लिखें वो विंडो के लास्ट तक आए और ऑटोमेटिक नई लाइन से लिखना शुरू कर दे। तो हम फॉर्मेट मेनू में आएंगे, फॉर्मेट मेनू में जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वर्ड रैप जो दिया हुआ है इस पर टिक लगा देंगे। जैसे ही हम उस पर टिक लगाएंगे तो जो भी हमारा मैटर था वो ऑटोमेटिक विंडो के लास्ट तक जाते ही जैसे ही पहुंचेगा वहां से ऑटोमेटिक नई लाइन ले लेगा। देखिए जैसे हम अभी कुछ भी लिख रहे हैं यहाँ पे, जैसे ही वहां जा रहा है वो नई लाइन से लिखने लगता है। यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे जो भी हम लिख रहे हैं वो ऑटोमेटिक नई लाइन से लिखने लगता है। इस तरीके से हम वर्ड रैप ऑप्शन का यूज करते हैं। फिर हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है फॉन्ट का। फॉन्ट ऑप्शन जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फॉन्ट से हम जो इस पर लिखते हैं इसका साइज बड़ा कर सकते हैं, इसकी स्टाइल चेंज कर सकते हैं। इस तरीके के जो ऑप्शन होते हैं हम फॉन्ट से करते हैं। जैसे कि हम फॉर्मेट मेनू में जाएंगे, फॉन्ट पे क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने एक नया डायलॉग बॉक्स बन के आ जाएगा। यहाँ से जो है फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, किस तरीके से लिखना, जैसे कि हमको इस डिज़ाइन में लिखना, इस डिज़ाइन को सेलेक्ट कर लेंगे, या फिर हम किसी अन्य डिज़ाइन में लिखना चाहते हैं तो उस डिज़ाइन को सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी टेक्स्ट लिखा है इसको हम इटैलिक करना चाहते हैं तो इटैलिक टेढ़ा लिखेगा, बोल्ड करना चाहते हैं तो जो भी हम लिखेंगे वो हल्का मोटा लिखेगा। मान लिया रेगुलर कर देंगे तो नॉर्मल वर्ड हमारा लिखेंगे। यहाँ से हम अपना जो भी वर्ड है उसका साइज लिख सकते हैं। नीचे आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर भी ये शो हो रहा है। हम चाहते हैं इतना बड़ा लिखना तो यहाँ से इतना बड़ा लिख सकते हैं। जितना हम फॉन्ट का साइज यहाँ से रखेंगे वो उतना ही वहाँ पे बड़ा लिखेगा। यहाँ से हम अपने फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, बोल्ड रखना है, इटैलिक रखना है, रेगुलर रखना है, जिस तरीके से रखना हो हम रख सकते हैं। यहाँ से फॉन्ट जो भी रखना चाहें यहाँ से हम रख सकते हैं। इतनी सेटिंग करने के बाद यहाँ से हम ओके कर देंगे तो आप लोग देख रहे होंगे जो भी हमारा इस पर मैटर लिखा था उसका फॉन्ट चेंज हो गया, साइज चेंज हो गया। मान लिया हम इसको टेढ़ा लिखना चाहते हैं तो फॉर्मेट में आएंगे, फॉन्ट में आएंगे, यहाँ पे जो इटैलिक का ऑप्शन दिया हुआ इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से हम ओके कर देंगे। जो भी हमारा मैटर था वो इटैलिक हो गया, यानी कि वो हल्का तिरछा लिख रहा है। तो आप लोग फॉर्मेट में जाके फॉन्ट और वर्ड रैप के ऑप्शन जो है इनको अच्छे से समझ गए होंगे। फिर हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है व्यू का। व्यू में क्या होता है, जो भी इस पे दिया हुआ है इसको हमें जूम करना है तो व्यू में जाएंगे, जूम पे क्लिक कर देंगे, जूम आउट करेंगे तो हमारा जो जूम है वो जूम आउट हो जाएगा। जूम इन करेंगे जूम हो जाएगा, और जूम करना है तो हम व्यू में आएंगे, यहाँ से इसको जूम कर सकते हैं, जूम इन करेंगे जूम हो जाएगा। ये ऑप्शन विंडो 10 का है। इसमें notepad विंडो 10 में जो ऑप्शन है कुछ नए ऐड किए गए हैं। यहाँ से जूम में हम जितना चाहें उतना जूम कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट भी दी हुई है, कीबोर्ड से कंट्रोल बटन प्रेस रखेंगे और प्लस कर देंगे तो जो भी मैटर इस पर लिखा होगा जूम हो जाएगा, या कंट्रोल के साथ माइनस बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो भी मैटर लिखा होगा वो जूम आउट हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे जूम का काम क्या होता है। नीचे जो स्टेटस बार दिया है इसको हमें दिखाना है, यानी कि हाइड करना है या अनहाइड करना है तो हम व्यू मेनू में आएंगे, स्टेटस बार पे क्लिक कर देंगे, हमारा स्टेटस बार नीचे नहीं शो होगा। हम फिर व्यू मेनू में आएंगे, स्टेटस बार पे टिक लगा देंगे तो नीचे स्टेटस बार यहाँ से दिखाई देता है। आप लोग इस तरीके से स्टेटस बार को हाइड कर सकते हैं और अनहाइड कर सकते हैं। फिर हमारा जो लास्ट ऑप्शन बचता है हेल्प का, यह हमारा notepad का लास्ट ऑप्शन है। इससे व्यू हेल्प करेंगे, जो भी हमको हेल्प लेनी हो, अगर हमारे कंप्यूटर में Internet कनेक्ट है तो यहाँ से हम हेल्प ले सकते हैं, या हम हेल्प में जाएंगे, सेंड फीडबैक पे क्लिक करेंगे, यहाँ से भी अगर हमें इसके बारे में कोई कमेंट करनी है तो नेट कनेक्ट करेंगे अपने कंप्यूटर से, यहाँ से हम फीडबैक भेज सकते हैं। यहाँ पर लिख के भी आ रहा है प्लीज़ गो ऑनलाइन। इस तरीके से हम हेल्प में जाके व्यू हेल्प, सेंड फीडबैक जो हमारे ऑप्शन है ये नेट से चलते हैं। हम आप लोगों को किसी एक अलग सेपरेट वीडियो में इसका जो यूज है, इसका विशेष कोई यूज नहीं होता है, फिलहाल हम आप लोगों को इसका यूज बता देंगे। अबाउट notepad पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने जो एक डायलॉग बॉक्स बन के आएगा, ये इसमें लिख के आएगा कि जो हमारा notepad है एक कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज 10 ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ पे मतलब ये विंडोज 10 ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आया, तो इसीलिए यहाँ पे notepad से संबंधित जानकारी लिखी हुई है। तो आप लोग समझ गए होंगे फाइल, एडिट, फॉर्मेट, व्यू और हेल्प मेनू के बारे में। यदि आप लोगों के कोई भी डाउट हैं तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा इसकी प्रतिक्रिया आप लोग कमेंट करके दीजिए। साथ ही आप लोग इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर कीजिए ताकि उन लोगों की भी कुछ हेल्प हो सके। यदि आप लोग भी ADCA course सीखना चाहते हैं और सर्टिफिकेट पाना चाहते हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम अपने चैनल के माध्यम से बिल्कुल फ्री में ADCA course सिखा रहा हूं।
फिर हम अगले वीडियो में जानेंगे वर्ड पैड के बारे में कि वर्ड पैड क्या होता है। यदि आप लोग भी वर्ड पैड सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for this watching video.